A very special good evening everyone. कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। My dear student, आज से इंग्लिश की क्लास स्टार्ट हो रही है, यानी आज मैं इंग्लिश में वोकैबलरी सेक्शंस को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। तो जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले हम लोग वोकैबलरी को देखेंगे यहाँ पे, क्योंकि आप सभी जानते हो कि इंग्लिश से 15 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, 15 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब इस 15 क्वेश्चंस में से 7 से 8 क्वेश्चन आपके वोकैब से पूछे जाते हैं और 7 से 8 क्वेश्चन आपके ग्रामर सेक्शन से पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले मैं वोकैबलरी में जो है आपको synonyms, antonyms, one word substitutions, idiom and phrases, ये सभी चीज़ें जो है आपको मैं पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो क्या आप लोग रेडी हो? एक बार जल्दी से वीडियो के कमेंट सेक्शन में यस बोलिए ताकि आज की क्लास को स्टार्ट कर सकें हम लोग। देखिए काफ़ी इंटरेस्टिंग क्लास होने वाली है, काफ़ी मज़ा आएगा आप लोगों को, और जो भी चीज़ सीखेंगे वो डेप्थ में सीखेंगे ताकि आपको इस लेक्चर से यानी इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सके एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो चलिए देखिए यहाँ पे जो है मैंने एंटोनिम्स के कुछ क्वेश्चंस लिए हैं, एंटोनिम्स, ठीक है। अब ये एंटोनिम्स क्या है, यानी देखिए आपको एक वर्ड दिया गया होगा, है ना, एक वर्ड दिया जाएगा और उस वर्ड का आपको अपोजिट मीनिंग बताना होगा, ठीक है। यानी आपको स्क्रीन पे एक वर्ड शो होगा, उस वर्ड का मतलब आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है, और उसके बाद उसका अपोजिट मीनिंग बताना है। तो my dear student, यहाँ पे वर्ड दिया गया है फास्टिडियस, और फास्टिडियस का अपोजिट मीनिंग यानी एंटोनिम्स बताना है आपको। तो सबसे पहले आप लोग ये जानने का कोशिश कीजिए कि फास्टिडियस का मीनिंग क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे इसका अर्थ हो जाएगा कठिनाई से संतुष्ट होने वाला। जी हाँ दोस्तों, कठिनाई से संतुष्ट होने वाला। अब आप लोगों ने देखा होगा बहुत लोग ईजिली मान जाते हैं, ईजिली संतुष्ट हो जाते हैं, लेकिन बहुत लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत ही कठिनाई के बाद संतुष्ट होते हैं, मतलब उनको थोड़ा मनाना एक तरह से बोल सकते हो टफ का काम होता है। तो कठिनाई से संतुष्ट होने वाला, है ना, कठिनाई से संतुष्ट होने वाला, यानी आप ये भी बोल सकते हो wanting everything to be perfect, यानी वो सभी चीज़ें जो है परफेक्ट वे में चाहते हैं, यानी wanting everything, wanting everything to be perfect. तो आप लोगों ने देखा होगा बहुत से लोग ऐसे हैं जो ईज़िली नहीं मानते, ईज़िली संतुष्ट नहीं होते, बहुत ही कठिनाई के बावजूद वो संतुष्ट होते हैं, यानी वो अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाते, यानी वो not adjustable होते हैं, है ना। तो इसका जो है आपको अपोजिट मीनिंग बताना है, एंटोनिम्स बताना है। तो ये देखिए फंसी तो होगा नहीं, तो क्योंकि फंसी का अर्थ होता है एक तरह से बोल सकते हो यहाँ पे हाँ भड़कीली टाइप का। कोऑपरेटिव भी नहीं होगा क्योंकि कोऑपरेटिव का अर्थ होता है सहयोगी, ये भी नहीं होगा। प्रॉमिसिंग भी नहीं होगा क्योंकि इसका अर्थ होता है होनहार। एडजस्टेबल, जी हाँ एडजस्टेबल इसका सही अपोजिट मीनिंग हो जाएगा क्योंकि एडजस्टेबल का अर्थ होता है जो भाई कहीं भी अपने आप को एडजस्ट कर ले, यानी ठीक करने योग्य, एक तरह से बोल सकते हो इसका अर्थ हो जाएगा ठीक करने योग्य, ठीक है।
तो देखो फास्टिडियस टाइप के जो लोग हैं वो कहीं भी अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, यानी वो नॉन एडजस्टेबल होते हैं। लेकिन यहाँ पे एडजस्टेबल है, यानी एक दूसरे के अपोजिट मीनिंग हो जाएंगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए नेक्स्ट वर्ड जो दिया गया है वो है एक्सप्लिसिट। तो आपको बताना है यहाँ पे एक्सप्लिसिट का अपोजिट मीनिंग। एल्यूसिव होगा, एल्यूसिव होगा, या एम्बिडेक्ट्रस होगा, या एम्बिगियस होगा। बिल्कुल फास्ट, बिल्कुल फास्ट बताएंगे सभी बच्चे। यानी देखिए एक्सप्लिसिट एक वर्ड दिया गया है तो इसका आपको बताना है एंटोनिम्स क्या होगा, इल्यूसिव होगा, एल्यूसिव होगा, एम्बिडेक्ट्रस होगा या एम्बिगियस होगा। तो देखिए बच्चों यहाँ पे सबसे पहले ये जानने का कोशिश कीजिए कि एक्सप्लिसिट का मतलब क्या होता है। तो एक्सप्लिसिट का मतलब होता है जो एकदम स्पष्ट हो। स्पष्ट का मतलब समझते हो ना, एकदम क्लियर हो, क्लियर हो, ऑब्वियस हो, ठीक है। तो ये इसका अर्थ होता है। अब आपको बताना है इसका विपरीत, यानी इसका अपोजिट मीनिंग बताना है। इल्यूसिव होगा तो जी नहीं, इल्यूसिव तो होगा नहीं, क्योंकि इसका मतलब होता है मायावी, मायावी, तो ये तो होगा नहीं। एल्यूसिव होगा तो एल्यूसिव भी नहीं होगा, क्योंकि इसका अर्थ क्या होता है, उल्लेखों से परिपूर्ण। इसका अर्थ होता है उल्लेखों से परिपूर्ण, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। एम्बिडेक्ट्रस होगा, जी नहीं, एम्बिडेक्ट्रस ये भी नहीं होगा, क्योंकि इसका मतलब होता है एक तरह से कपटी टाइप का, छल करने वाला, कपटी करने वाला, है ना, तो कपटी या छल होता है, इसका मतलब ये भी नहीं होगा। एम्बिगियस होगा तो जी हाँ, एम्बिगियस सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि एम्बिगियस का अर्थ होता है अस्पष्ट, यानी जो धुंधला टाइप का हो, है ना, जो धुंधला टाइप का हो। तो यहाँ पे एक्सप्लिसिट और एम्बिगियस ये एक दूसरे के अपोजिट मीनिंग हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों इसके बाद देखेंगे अगला वर्ड है यहाँ पे वेनरेशन। तो वेनरेशन का मतलब आपको पता होना चाहिए, तभी जाकर आप इसका एंटोनिम्स यानी अपोजिट मीनिंग बता पाओगे। तो यहाँ पे देखिए वेनरेशन का अर्थ ही होता है आदर, सम्मान, आदर बोल सकते हो, सम्मान बोल सकते हो, या फिर इसको इंग्लिश में जो है रिस्पेक्ट भी बोलते हो ना आप लोग, रिस्पेक्ट, है ना, रिस्पेक्ट। तो जी हाँ, वेनरेशन का अर्थ ही होता है टू रिस्पेक्ट, यानी आदर करना, सम्मान करना, ठीक है। तो फियर तो होगा नहीं, फियर का अर्थ होता है डर, तो ये तो होगा नहीं। रेवरेंस, रेवरेंस भी नहीं होगा, क्योंकि इसका अर्थ हो जाए सम्मान, इसका भी अर्थ हो जाएगा सम्मान। तो यहाँ पे देखिए वेनरेशन और रेवरेंस एक दूसरे के सिनोनिम्स हुए। सिनोनिम्स कहने का मतलब एक ऐसा वर्ड जो सेम मीनिंग रखता हो, है ना। जैसे यहाँ पे वेनरेशन दिया हुआ है, रेवरेंस दिया हुआ है, तो दोनों का मतलब क्या है, सेम है, तो यहाँ पे सिनोनिम्स हो जाएंगे एक दूसरे के, ठीक है। हाँ, रिमोर्स होगा, रिमोर्स भी नहीं होगा, क्योंकि रिमोर्स का अर्थ क्या होता है यहाँ पे, रिमोर्स का अर्थ हो जाएगा पश्चाताप, पश्चाताप या पछतावा, रिपेंट जिसको बोलते हो, है ना, तो ये पश्चाताप हो जाएगा। डिसरिस्पेक्ट होगा तो जी हाँ दोस्तों, डिसरिस्पेक्ट सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि वेनरेशन का अर्थ होता है आदर, सम्मान यानी रिस्पेक्ट, और यहाँ पे डिसरिस्पेक्ट है तो समझ सकते हो कि ये एक दूसरे के अपोजिट मीनिंग हुए, है ना। तो वेनरेशन का मतलब होता है सम्मान और डिसरिस्पेक्ट का अर्थ क्या हो जाएगा यहाँ पे, अनादर, यानी समझ ही रहे हो, डिसरिस्पेक्ट यानी रिस्पेक्ट क्या गए, डी आई एस लग गया, तो आप समझ सकते हो कि ये जस्ट अपोजिट मीनिंग हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला वर्ड है इंसॉलेंट। तो आपको बताना है इंसॉलेंट का अर्थ क्या होता है। तो देखिए इंसॉलेंट का अर्थ होता है बदतमीज। क्या होता है? बदतमीज, ठीक है। तो इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, इसका अपोजिट मीनिंग क्या हो जाएगा? इग्नोरेंट होगा। जी नहीं, इग्नोरेंट तो होगा नहीं, क्योंकि इग्नोरेंट का अर्थ होता है अनजान। क्या होता है? अनजान होता है। प्राउड होगा? जी नहीं, प्राउड भी नहीं होगा, क्योंकि प्राउड का अर्थ होता है गर्व। लॉडेबल होगा तो जी नहीं, ये भी नहीं होगा, क्योंकि लॉडेबल का मतलब होता है प्रशंसा करना, सराहना करना, है ना। हम्बल होगा तो जी हाँ, हम्बल सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि इंसॉलेंट का अर्थ होता है बदतमीज और हम्बल का अर्थ होता है नम्रतापूर्वक, विनीत, है ना, इस टाइप का जो है सेंस होता है हम्बल, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा होगा बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो बदतमीज वे में बात करते हैं, है ना, मतलब काफ़ी उनमें तमीज़ नहीं होती है। लेकिन एक ऐसे भी लोग होते हैं जो बिल-, बिल्कुल, है ना, नम्रतापूर्वक आपसे बात करेंगे, है ना, आपको बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट देंगे। तो ये एक दूसरे के अपोजिट मीनिंग हुए, ठीक है। याद रखना है बच्चों, क्लास अच्छा लग रहा है तो एक लाइक दीजिए जल्दी से, और इसी तरह से जो है आपको हर एक क्लास का वीडियो यहाँ पे इस चैनल पे मिलेगा। तो यदि अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हुए हैं और अगर अभी तक आप लोगों ने इसे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे आपको Paramedical और नर्सिंग से संबंधित हर एक अपडेट सबसे पहले मिलेगी और साथ ही साथ रेगुलर बेसिस पे क्लासेस भी आपको मिलती रहेगी। तो चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है अर्बन। तो आपको इसका बताना है अपोजिट मीनिंग। रस्टिक होगा, रूरल होगा, सिविल होगा, फॉरेन होगा। जल्दी से बताएंगे यहाँ पे सभी बच्चे। तो देखिए कितना इजी है ये। अर्बन का अर्थ होता है शहरी, ठीक है, अर्बन का अर्थ होता है शहरी, यानी टाउन बोल सकते हो, है ना। तो रस्टिक तो होगा नहीं, रूरल होगा तो जी हाँ, रूरल सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि रूरल का अर्थ होता है देहाती, है ना, ग्रामीण क्षेत्र, देहाती हो जाएगा या फिर ग्रामीण बोल सकते हो, ठीक है। और सिविल तो होगा नहीं, क्योंकि सिविल का मतलब होता है सभ्य, ठीक है। फॉरेन तो होगा नहीं, फॉरेन का अर्थ भी जानते हो विदेश, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग अर्बन और रूरल को याद रख सकते हो कि एक दूसरे के क्या हुए, एंटोनिम्स होते हैं, ठीक है। चलिए इसी के साथ बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ।
चलिए इसके बाद देखेंगे अगला वर्ड है यहाँ पे इनक्रेडिबल। इनक्रेडिबल तो इसका अपोजिट मीनिंग क्या होगा? पॉसिबल होगा, बिलीवेबल होगा, इंजॉयबल होगा या इमेजिनरी होगा? जल्दी से बताएंगे यहाँ पे, सभी बच्चे आंसर करेंगे बिल्कुल फास्ट। तो देखिए यहाँ पे आपको बता दें इनक्रेडिबल का अर्थ होता है अविश्वसनीय, यानी जिस पर इजली विश्वास ना किया जा सके, यानी अविश्वसनीय, ठीक है, अविश्वसनीय यानी वो चीज़ इनक्रेडिबल होगा जिस पे इजली बिलीव ना करें, ठीक है। तो अब इसका अपोजिट मीनिंग बताइए। पॉसिबल होगा? जी नहीं, पॉसिबल का अर्थ होता है संभवतः, तो ये तो होगा नहीं। इंजॉयबल होगा, ये भी नहीं होगा क्योंकि इसका अर्थ होता है सुखद, सुखद हो जाएगा। इमेजिनरी होगा तो ये भी नहीं होगा क्योंकि इमेजिनरी का अर्थ क्या होता है, ख्याली। तो जी हाँ, बिलीवेबल सही आंसर हो जाएगा क्योंकि इनक्रेडिबल का अर्थ होता है अविश्वसनीय और बिलीवेबल का अर्थ हो जाता है विश्वास करने योग्य। इसका अर्थ क्या हो जाएगा, विश्वास करने योग्य। तो ये एक दूसरे के अपोजिट मीनिंग हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपके इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों, अगला वर्ड है क्वाइट। तो आपको यहाँ पे क्वाइट का अर्थ पता होना चाहिए, तभी आप लोग इसका एंटोनिम्स यानी अपोजिट मीनिंग बता पाओगे। तो बताओ एक बार कि क्या हो सकता है इसका आंसर। स्ट्रांग होगा या पैंडोमोनियम होगा या इनकम्प्लीट होगा या वायलेंट होगा? जल्दी से बताएंगे यहाँ पे। क्वाइट, जी हाँ, वर्ड दिया गया है क्वाइट। अब देखो क्वाइट का अर्थ होता है यहाँ पे शांत, एकदम शांत, स्थिर, ठीक है। तो अब बताओ क्या हो सकता है? स्ट्रांग होगा? जी नहीं, स्ट्रांग का अर्थ तो मजबूत होता है और यहाँ पे क्वाइट और स्ट्रांग के बीच कोई रिलेशन नहीं है। यहाँ पे देखिए साफ साफ डिफरेंट नज़र आ रहे हैं, है ना, तो ये तो होगा नहीं। इनकम्प्लीट होगा? जी नहीं, इनकम्प्लीट भी नहीं होगा क्योंकि इसका अर्थ होता है अधूरा। वायलेंट होगा, ये भी नहीं होगा क्योंकि इसका अर्थ होता है उग्र या हिंसक टाइप का, ठीक है, ये भी नहीं होगा। पेंडोमोनियम होगा? जी हाँ, पेंडोमोनियम सही आंसर हो जाएगा। पेंडोमोनियम का अर्थ होता है वाइल्ड एंड नॉइजी, यानी एक एक तरह से समझ सकते हो जहाँ शोर शराबा काफ़ी हो, क्योंकि देखिए यहाँ पे पेंडोमोनियम का अर्थ क्या होता है, एक तरह से बोल सकते हो जहाँ नॉइजी ज़्यादा हो, यानी नॉइजी प्लेस, नॉइजी प्लेस यानी नर्क जैसी जगह <laughs> होती है वो, ठीक है। हाँ, इस तरह से आप लोग समझ सकते हो। ओके, हाँ जी, यानी अव्यवस्थित स्थान, यहाँ पे जहाँ पे शोर शराबा काफ़ी होता है, ठीक है, उस तरह से आप लोग समझ सकते हो। तो यहाँ पे क्वाइट और पेंडोमोनियम एक दूसरे के क्या हुए, अपोजिट मीनिंग हुए। चलिए इसके बाद जो है अगला प्रश्न है वर्ग। तो आपको यहाँ पे बताना है वर्ग का अपोजिट मीनिंग क्या हो जाएगा। क्लियर होगा, डल होगा, अननोन होगा या शैडी होगा। बिल्कुल फास्ट सभी बच्चे आंसर करेंगे यहाँ पे, बिल्कुल फास्ट आंसर करना है हर एक स्टूडेंट को, बिल्कुल फास्ट।
जी हाँ, वेल डन, सबका सही जवाब आना चाहिए। देखिए वग का अर्थ होता है यहाँ पे अस्पष्ट, अस्पष्ट यानी एक तरह से बोल सकते हो धुंधला टाइप का, ठीक है। तो अब इसका जो अपोजिट मीनिंग होगा वो कैसा होगा? वो क्लियर टाइप का होगा, स्पष्ट टाइप का होगा, है ना। तो देखिए क्लियर तो दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि क्लियर का मतलब होता है स्पष्ट होता है, है ना। तो यहाँ पे वर्ग और क्लियर एक दूसरे के क्या हुए, अपोजिट मीनिंग हुए। डल तो होगा नहीं, क्योंकि डल का अर्थ होता है भोदा, है ना। और अननोन भी नहीं होगा, क्योंकि अननोन का मतलब होता है एक तरह से बोल सकते हो अ, अनजान, है ना, अनजान होता है ना इसका अर्थ। गुड। और शैडी भी नहीं होगा, क्योंकि शैडी का अर्थ होता है यहाँ पे नीच टाइप का, ठीक है, तो ये भी नहीं होगा। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। चलिए बच्चों इसके बाद वर्ड दिया गया है ह्यूमिलिटी। ह्यूमिलिटी का अपोजिट मीनिंग बताना है। डिग्निटी होगा, क्रुएलिटी होगा, एंगर होगा या प्राइड होगा। बिल्कुल फास्ट। देखिए बच्चों यहाँ पे ह्यूमिलिटी का अर्थ होता है नम्रता, नम्रता बोल सकते हो या विनम्रता बोल सकते हो, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा होगा बहुत से लोग ऐसे हैं जो नम्रतापूर्वक बात करते हैं, काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं अपने से छोटों को, अपने से बड़ों को, ठीक है। तो हर एक इंसान को इसी नेचर का होना चाहिए। तो इसका अपोजिट मीनिंग बताना है। अब देखिए इसका अपोजिट कैसा हो सकता है, एकदम घमंडी टाइप का होगा, होगा या नहीं होगा? ऑफकोर्स होगा। यानी देखिए एक तरफ जो है कोई व्यक्ति किसी से नम्रतापूर्वक बात कर रहा है और एक तरफ बहुत ऐसे लोग होते हैं अहंकार से भरे होते हैं ना, काफ़ी घमंडी होते हैं, अपने आप पे इतराते हैं, तो वो कैसा होगा? प्राइड टाइप का होगा, यानी घमंडी, इतराना। तो जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी जो है सही जवाब हो जाएगा, प्राइड, ठीक है। डिग्निटी तो होगा नहीं, क्योंकि डिग्निटी का अर्थ क्या होता है, इसका भी अर्थ होता है एक तरह से गौरव, गरिमा, ठीक है, तो ये तो होगा नहीं। ये तो इसका एक तरह से बोल सकते हो सिनोनिम हो सकता है, सिनोनिम्स हो जाएगा, ठीक है। क्रुएलिटी भी नहीं होगा, क्योंकि क्रुएलिटी का अर्थ होता है बच्चों निर्दयता, निर्दयी, निर्दयता। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो निर्दयी होते हैं, है ना। तो क्रुएलिटी का अर्थ होता है निर्दयता या कठोरता भी बोल सकते हो आप लोग, ठीक है। हाँ, एंगर भी नहीं होगा, क्योंकि एंगर का अर्थ क्या होता है, क्रोधित होना, गुस्सा होना, है ना। हाँ जी, लेकिन यहाँ पे प्राइड जो है ये सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अब इसके बाद देखेंगे अगला वर्ड है टर्मिनेट। तो इसका आपको बताना है एंटोनिम्स क्या होगा, हैस्टन होगा या डिपार्ट होगा, बिगिन होगा या चेंज होगा। जल्दी से बताएंगे यहाँ पे। जी हाँ, टर्मिनेट का यहाँ पे मतलब मालूम होना चाहिए। इसका मतलब होता है समाप्त। क्या होता है? समाप्त, यानी the end बोल सकते हो।
टर्मिनेट का अर्थ ही होता है दी एंड, ठीक है। तो हेस्टन तो होगा नहीं, हेस्टन का अर्थ होता है बच्चों जल्दी, जल्दी करना, ये तो होगा नहीं। डिपार्ट होगा, जी नहीं, डिपार्ट का अर्थ भी होता है प्रस्थान, ये भी नहीं हुआ। तो अब देखिए बिगिन, तो क्या बिगिन होगा? तो जी हाँ बिगिन ही हो जाएगा, क्योंकि बिगिन का अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है शुरू करना, यानी एक तरफ जो है आप किसी चीज़ को समाप्त कर रहे हो और एक तरफ किसी चीज़ को शुरू कर रहे हो, है ना। तो ये एक दूसरे के यहाँ पे अपोजिट मीनिंग हुए। चेंज तो होगा नहीं, क्योंकि चेंज का मतलब होता है बदलना, ठीक है, हाँ जी। तो चलिए my dear student, यदि आज की क्लास अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो आज की क्लास का फीडबैक अवश्य दीजिएगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में। अगर आपका फीडबैक पॉजिटिव वे में रहता है तो मैं इस तरह का सीरीज जो है वो कंटिन्यू रखूँगा। देखो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो जाता है इंग्लिश सब्जेक्ट भी आपके Paramedical के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इंग्लिश से 15 क्वेश्चन फिक्स है, आने ही आने हैं, और उस 15 क्वेश्चंस में से 7 से 8 क्वेश्चंस आपको वोकैब सीरीज से देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो कि मैं इस वोकैबुलरी सीरीज को कंटिन्यू रखूं तो आप सभी बच्चे अपना फीडबैक इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अवश्य दीजिएगा। तो चलिए आज की इस क्लास में इतना ही, मिलेंगे अगली क्लास में नई जोश नई उम्मीद के साथ। तब तक के लिए बाय बाय सभी को।